दोस्तों, आप कमर्शियल licence यानी कि गुमास्ता लाइसेंस लेना चाहते हैं। गुमास्ता लाइसेंस के लिए कैसे आवेदन करेंगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है इमरान, आप देख रहे हैं digital Samadhan यूट्यूब चैनल। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो यहाँ पर आपको Aadhaar card, PAN card, current bank account passbook, passport size photo, दुकान के अंदर बाहर का फोटो, अंदर जहाँ पर माल स्पष्ट रूप से दिख रहा हो, बाहर दुकान का बोर्ड स्पष्ट रूप से नजर आ रहा हो, commercial space, electricity bill, shop या जहाँ पर कार कर रहे हैं रेंट पर हो तो रेंट एग्रीमेंट 500 के ऑनलाइन स्टाम्प पर होना चाहिए, साथ में एक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। अब इसके बाद हम बात करते हैं कि इसे ऑनलाइन आवेदन कैसे किया जाता है। तो बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा ही मॉनिटर स्क्रीन पर। तो mp online पोर्टल के माध्यम से आप कैसे गुमास्ता रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ पर आपको ऊपर न्यू registration का विकल्प नजर आ रहा होगा, तो न्यू registration के विकल्प पर आपको क्लिक करना है। तो आप इस new website labour dot M P online dot G O V dot in portal पर सीधे ही रिडायरेक्ट हो जाएंगे। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे कि आप डायरेक्ट ही क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इसके बाद आपको ऊपर कियोस्क लॉगिन पर क्लिक करना है और MP online ID, user ID, password डाल करके आपको इसे लॉगिन कर लेना है, यानी कि mp online पोर्टल लॉगिन कर लेना है। इस प्रकार का डैशबोर्ड आपके सामने आ जाएगा। राइट के ऊपर सिटीजन लॉगिन का विकल्प नजर आएगा, सिटीजन लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद साइन अप हेयर पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर सबसे पहले यूजर आईडी क्रिएट करना है। यूजर आईडी क्रिएट करने के लिए आवेदक के आधार कार्ड में जैसी भी जानकारी है ठीक उसी के अनुसार आपको जानकारी देनी है। जैसे कि आवेदक का नाम आधार कार्ड के अनुसार दे देना है, पिता का नाम आधार कार्ड के अनुसार दे देना है जो आवेदक के आधार में हो, जन्म तिथि, पता, पिन कोड, जिला, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आधार कार्ड के अनुसार दे देना है। उसके बाद नीचे सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपको यूजर नेम प्राप्त हो जाएगा। सेम यूजर नेम और पासवर्ड आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर भी प्राप्त हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर सिटीजन लॉगिन पर आपका यूजर आईडी, पासवर्ड और कैप्चर कोड फिल करके लॉगिन पर क्लिक करना है। नया registration करने के लिए न्यू registration पर क्लिक करेंगे। और पासवर्ड अगर यदि आप चेंज करना चाहते हैं, जो मोबाइल पर आपको पासवर्ड प्राप्त हुआ है और पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो चेंज पासवर्ड पर क्लिक करेंगे। फिलहाल हमें यहाँ पर नया registration करना है तो हम यहाँ पर न्यू registration पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको एप्लीकेंट की डिटेल्स देनी है। एप्लीकेंट की डिटेल्स में यहाँ पर एप्लीकेंट का नाम और बिजनेस की जानकारी देनी है। यहाँ पर देखेंगे एप्लीकेंट डिटेल्स लिखा हुआ तो एप्लीकेंट का नाम यहाँ दे देना है, फादर या हस्बैंड जो भी नाम है यहाँ पर टाइप कर देना है, एप्लीकेशन स्टेटस का टाइप कर देना है, प्रोपराइटर है या फिर ऑनर है या फिर पार्टनरशिप में है जो भी। उसके बाद में यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ का चयन करना है, एड्रेस टाइप कर लेना है, मोबाइल नंबर दर्ज करना है, ईमेल आईडी दर्ज करना है, अल्टरनेट कोई भी एक नंबर दे सकते हैं। जिन पर स्टार लगा हुआ है वह बॉक्स भरना आपके लिए जरूरी है। यहाँ पर फैमिली मेंबर्स या अदर इन्वॉल्व है अगर यदि आपके बिजनेस से तो आप यहाँ पर उनकी डिटेल्स दे सकते हैं या फिर आप अपना ही नाम यहाँ पर अपनी डिटेल्स दे सकते हैं। अगर आपके साथ में कोई पार्टनरशिप वगैरह है तो उसकी जानकारी देना है, पार्टनरशिप वगैरह आपके नहीं है तो आपको यहाँ पर अपनी ही जानकारी देना है और ऐड रिकॉर्ड पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नीचे आना है, आपका बिजनेस कहाँ है, शॉप की डिटेल्स आपको देनी है, यानी कि बिजनेस का नाम देना है, शॉप का नाम देना है, एड्रेस दे देना है। तो एग्रीमेंट स्टाम्प में आपका जो एड्रेस है उस एड्रेस को आपको यहाँ पर टाइप करना है या फिर इलेक्ट्रिसिटी बिल में जो एड्रेस है यहाँ पर टाइप करना है।
बिजनेस शॉप कहाँ पर है उसका डिस्ट्रिक्ट चयन करना है। कैटेगरी पर आते हैं तो किस टाइप की आपकी कैटेगरी है, शॉप है, रेस्टोरेंट है, उसका चयन कर लेना है। शॉप टाइप में आपको यहाँ पर कितने एम्प्लॉय हैं, जीरो है या फिर एक से तीन है या फिर चार से दस है या फिर दस से ज्यादा वर्कर है, उसकी जानकारी आपको यहाँ दे देनी है। जो भी एम्प्लॉय सिलेक्ट करेंगे उसकी हिसाब से नीचे आपको फीस नजर आ जाएगी। बिजनेस टाइप में आप क्लिक करते हैं तो आपने जो भी ऊपर कैटेगरी चयन किया है उसी के अनुसार नीचे बिजनेस टाइप आ जाएगा। आपको यहाँ पर किस टाइप का बिजनेस है उसका चयन कर लेना है। आपने जितने भी ऊपर वर्कर डाले हैं, कितने मेल हैं कितने फीमेल हैं, उनकी जानकारी दे देनी है आपको। और साथ में आपका शॉप वीकली कितने दिन क्लोज रहता है, किस दिन क्लोज रहता है, उस दिन का चयन कर लेना है। जैसे संडे को क्लोज रखते हैं तो संडे क्लिक कर दें। ऑनर टाइप में पार्टनरशिप है या फिर प्राइवेट लिमिटेड है या फिर प्रोपराइटर है, उसका चयन करना है। बिजनेस डेट यानी कि स्टार्ट कब से किया उसकी जानकारी देनी है। एम्प्लॉय डिटेल्स में आपको यहाँ पर अपना नाम दे देना है या फिर आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। मैनेजर एंड एम्प्लॉय डिटेल्स में यहाँ पर अगर यदि आपके पास में कोई मैनेजर है तो मैनेजर का नाम, details, date of birth, mobile number और उसका एड्रेस दे देना है। इसी प्रकार से नीचे आते हैं तो यहाँ पर नेम ऑफ अकाउंटेंट, अगर यदि आपने कोई अकाउंटेंट रखा हुआ है तो उसकी जानकारी दे देनी है या फिर आप छोड़ सकते हैं और इसकी जगह आप अपनी जानकारी दे सकते हैं जो कि आपने ऊपर अपने एप्लीकेंट में दी हुई है। registration फी पेमेंट पर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे जितनी भी आपने एम्प्लॉय सेलेक्ट किया उसके अनुसार यहाँ पर अपने आप फीस शो हो जाएगी। यहाँ पर आपको पेमेंट के दो विकल्प मिलते हैं, चाहे तो आप मैनुअल चालान कर सकते हैं या तो फिर आप ऑनलाइन साइबर ट्रेजरी चालान के माध्यम से ऑनलाइन इसकी पेमेंट कर सकते हैं। मैंने इस पर वीडियो बना दिया कि ऑनलाइन चालान आप कैसे पे कर सकते हैं, तो वीडियो ऊपर आई बटन पर और नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, तो आप जाकर के देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप मैनुअल चालान सेलेक्ट कीजिए क्योंकि अभी वहाँ पर ऑनलाइन पर इसका विकल्प कभी कभी नहीं शो होता है। यहाँ पर आपको ट्रेजरी चालान का जो भी नंबर है उसे टाइप करना है, डेट सेलेक्ट कर लेना है, ब्रांच किस बैंक में आपने पेमेंट डाला है उसका बैंक का नाम डालना है और यहाँ पर ट्रेजरी नेम यानी कि अपना डिस्ट्रिक्ट सिटी जहाँ पर आपने बिजनेस रजिस्ट्री चालान पे किया है उसे सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा, तो यहाँ पर आपको मैनुअल ट्रेजरी चालान मिल जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर आपको इसके फाइव प्रिंट आउट ले लेने हैं। एक पीडीएफ पर आपको दो प्रिंट आउट मिलेंगे, तो इसी प्रकार के आप तीन प्रिंट आउट निकालेंगे तो आपको छह कॉपी मिलेंगी, वहां पर आपको पांच इसकी कॉपी लगेगी। यहाँ पर जैसे कि कौन आवेदन कर रहा है तो यहाँ पर आवेदक का नाम आ जाएगा, अमाउंट कितने का अमाउंट आप यहाँ पर चालान कर रहे हैं वह आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं दो सौ पचास का चालान है तो यहाँ पर आपको दो सौ पचास रुपए दर्ज कर देना है, टोटल पर दो सौ पचास दर्ज कर देना है। ठीक जानकारी आपको सभी स्लिप पर भर देनी है जो एक पर्ची पर देंगे। यहाँ पर किसको पेमेंट जा रहा है तो यहाँ पर ऑलरेडी उसकी जानकारी दी हुई है। नीचे जो भी आवेदक है यानी कि प्रोपराइटर या पार्टनरशिप जो भी है उसकी सिग्नेचर होंगे। अब यहाँ पर बैंक आपको फीस लेकर चालान जनरेट कर देगा और यहाँ पर एंटर्ड नंबर पर आपको एक नंबर दे देगा, तो वह जो नंबर है आपका ट्रेजरी नंबर कहलाएगा। उसी नंबर को आपको ट्रेजरी नंबर के जगह पर दर्ज करना है और इसकी एक कॉपी आपको भी मिल जाएगी। तो जो कॉपी आपको मिले तो इसके स्कैन करके उसे अपलोड करना होगा। तो जो नंबर आपको वहां से प्राप्त हुआ है ट्रेजरी नंबर, तो आप यहाँ पर ट्रेजरी चालान नंबर पर दर्ज कर सकते हो। तो इस तरीके से दोस्तों आपको पूरी जानकारी यहाँ पर दे देनी है और कम से कम एक एम्प्लॉय की डिटेल्स आपको यहाँ पर डालनी ही डालनी है। एक से अधिक एम्प्लॉय है तो आप उसकी भी जानकारी दे सकते हैं, लेकिन एक एम्प्लॉय की डिटेल्स आपको डालनी ही है, तभी ये प्रोसेस आगे बढ़ेगी। तो यहाँ पर आप एम्प्लॉय का नाम डाल सकते हैं, मोबाइल नंबर, किस पद पर कार्य है और उसका एड्रेस वगैरह आप यहाँ पर डाल करके उसके बाद नीचे आना है save details and proceed for अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड करने होंगे, जैसे पासपोर्ट साइज फोटो एप्लीकेंट का 200 केबी से कम का साइज उसका होना चाहिए। साइज कैसे कम करते हैं फोटो का, ऊपर आई बटन पर इसका मैं वीडियो लिंक दे दूंगा, तो आप जाकर के वहां पर देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर एप्लीकेंट का पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करना है। इसी प्रकार से आइडेंटिटी प्रूफ कोई अपलोड कर सकते हैं, उसका साइज भी दिया हुआ है। एड्रेस प्रूफ यहाँ पर आप देख सकते हैं, पीडीएफ या जेपीजी जो भी फॉर्मेट यहाँ पर बताया जा रहा है उसी फॉर्मेट पर आपको इसे अपलोड करना है। कमर्शियल एड्रेस भी अगर यदि आप यहाँ पर देखें तो कमर्शियल एड्रेस पर भी आपको जो चीज मांगा जा रहा है उसे आपको अपलोड कर देना है, जिस फॉर्मेट पर भी मांगा जा रहा है उसे आपको अपलोड कर देना है। और सबसे ऊपर आपको जो एप्लीकेंट नंबर नजर आ रहा है उसे आपको कहीं दर्ज करके रख लेना है, नोट कर लेना है, क्योंकि फ्यूचर में काम आएगा। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे applicant form A PDF only, ये फॉर्म आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे आपको डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर आपकी शॉप का जो बैनर है जहाँ पर आपका नाम विजिबल हो रहा है शॉप का, उस फोटो को अपलोड करना है। इस डाउनलोड फॉर्म ए पर क्लिक करेंगे, इस फॉर्म का प्रिंट आउट निकाल लेना है और यहाँ पर जो भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसे हाँ या नहीं में टिक कर लेना है और इसे स्कैन करके अपलोड करना है। सभी डॉक्यूमेंट्स आपने अगर अपलोड कर दिए हैं तो आपको नीचे आना है, बॉक्स को चेक मार्क करके सबमिट पर क्लिक करना है। अब आपको mp online के पेमेंट गेटवे पर ले जाया जाएगा, जहां पर आपको registration की पेमेंट पे करनी है। यहाँ पर आपको पेमेंट फीस शो हो रही है। उसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको आपका mp online का पासवर्ड दर्ज कर देना है, कंफर्म पेमेंट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखेंगे आपका ट्रांजेक्शन आईडी भी शो कर देगा, तो इसका प्रिंट आउट आपको ले लेना है। और यहाँ पर आपने सफलतापूर्वक गुमास्ता का पंजीयन कर लिया है। अब आपने जो आवेदन किया है इस गुमास्ता लाइसेंस का आवेदन आप कैसे स्टेटस ट्रैक करेंगे और कैसे गुमास्ता लाइसेंस को ऑनलाइन इसी पोर्टल से डाउनलोड करेंगे, इस पर मैं बहुत जल्द वीडियो लेकर आने वाला हूं, तो वह वीडियो भी आपको आई बटन या फिर वीडियो की एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा, आप जाकर के देख सकते हैं। आप ऑनलाइन चालान भी कैसे पे कर सकते हैं इसके लिए मैंने वीडियो बना दिया है, आप वीडियो जाकर देख सकते हैं। और अगर यदि आप इसका चालान ऑनलाइन करना चाहते हैं तो आपको बिजनेस और कैटेगरी इसके अनुसार ही सिलेक्ट करनी होगी और ऑनलाइन चालान पेमेंट पे कर सकते हैं। होप कि वीडियो पसंद आया होगा। इस प्रकार की वीडियोस देखने के लिए चैनल पर पहली बार हो तो Subscribe करना ना भूलें, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें इसी प्रकार की ढेर सारी वीडियोस देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियोस में, मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।